जय हिंद सभी को, उम्मीद है आप बेहतर होंगे। TEACHING BY MD CLASSES के प्लेटफॉर्म पर मैं हूं आपका अभिषेक, सभी का स्वागत करता हूं। उत्तर प्रदेश में शिक्षा की नियमावली तैयार हो चुकी है। आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के जो यशस्वी मुख्यमंत्री हैं, इनको यशस्वी मुख्यमंत्री कह के संबोधन किया जाता है। तो आप जानते हैं ये लगातार इसमें इन्वॉल्व थे, तो मुझे लगता था कि बहुत जल्दी ये आयोग बन जाएगा, लेकिन इसमें बहुत सारे पेज थे। आखिरकार हर एक पेज यानी हर एक गुत्थी सुलझ चुकी है। अब वो समय आ गया है जिस समय हम ये बात कर रहे हैं कि नियमावली तैयार हो चुकी है और शिक्षक भर्तियों के इंतजार करने वाले दोस्तों को एक अच्छी सूचनाएं मिलना शुरू होने वाली है। तो बहुत सारी सूचनाएं मेरे पास भी हैं, इनके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो आप जानते हैं उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली 2023 जो है जारी हो चुकी है। तो आप भी उसको जाकर पढ़ सकते हैं और वहां से अपने अपने हिसाब से लोग उसको एक्सप्लेन करते हैं, अपने अपने हिसाब से उसको समझते हैं, वो सारी बातें उसमें है। उसी के तहत ये आज की वीडियो हम लाइव हुए हैं। तो एक बार सभी लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा और बने रहिएगा। आधी अधूरी जानकारी जो होगी वो किसी, अ, कहीं की नहीं होती। अगर वीडियो यहाँ तक देखें तो अंत तक बने रहिए और साथ में अपनी जो भी अपना विचार है साझा जरूर कीजिएगा। नए शिक्षा आयोग में हर तीन वर्ष में पुनरीक्षित होगा विशेषज्ञों का पैनल। ये कहा गया है कि जो पैनल होंगे, जो विशेषज्ञों के पैनल होंगे, उनके नाम गुप्त रखे जाएंगे और ऐसी व्यवस्था की जा रही है कि <coughs> जो भी माने जो शासन स्तर की बात है तो वे लोग ऐसे विशेषज्ञ रखेंगे जो पेपर प्रश्न पत्र तैयार करें और बाकी चीजों के लिए। इन विशेषज्ञों के नाम गोपनीय रहेंगे और हर तीन वर्ष पे शिक्षा चयन आयोग के तहत विशेषज्ञ बदले जाएंगे और ये विशेषज्ञ पूरी तरह से गोपनीयता के साथ उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के साथ काम करेंगे। तो ये बातें एक ही सूचना में है। दूसरी बात, इसमें एक और सूचना है कि पांच से दस साल के भर्ती में इंतजार में ओवर एज हुए हैं विद्यार्थी। अभी हम पूरी नियमावली बताएंगे, थोड़ा ये देखिएगा। तो इसमें बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो एलटी ग्रेड की शिक्षक भर्ती के इंतजार में ओवर एज हो चुके हैं। जाहिर सी बात है उसके लिए शासन के स्तर पर कुछ ना कुछ ऐसा कहते हैं कि एक्शन लेना होगा और उनके रियायत के लिए उनके हित में कुछ फैसला देना होगा। ऐसी ही चीजें हर चीजों के साथ हुई हैं। अगर शिक्षक भर्ती चार पांच सालों से नहीं आई है तो जिसका एज एक दो सालों से ओवर हो गया है, क्या उसको मिलेगा, क्या उसको अनुमति मिलेगी एग्जाम देने की या भर्ती में शामिल होने की? नया आयोग एक सौ दो साल पुराने नियम से ही शिक्षक भर्ती करेगा। अभी तक <laughs> जो नया आयोग है उसमें बहुत सारे नियम ऐसे हैं जो बहुत पुराने हैं, तो उस आयोग में इस नियम, उन नियमों को बदलने की आवश्यकता है। इस बारे में उन्नीस सौ इक्कीस के एक्ट में संशोधन अभी नहीं हुआ है। तो जाहिर सी बात है कि आयोग बनने के बाद इस बारे में भी विचार विमर्श होगा, क्योंकि वो आयोग अभी भी बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो उस समय नहीं थे। जैसे टेंथ में साइंस के शिक्षक की भर्ती होती है और बायोलॉजी के शिक्षक की भर्ती होती है। आप जानते हैं टेंथ में साइंस के तहत ही बायोलॉजी भी पढ़ाया जाता है, तो दो अलग शिक्षक की भर्ती कैसे हो रही है, इस बारे में बहुत सारी चीजें हैं जिसको खामियों को दूर करना होगा। ठीक है, तो ये 102 साल पुराने नियम से शिक्षक भर्ती अभी करना पड़ेगा, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ संशोधन होगा, इसलिए ये चीजें हाईलाइट हो रही हैं। बाकी ये है कि निदेशालय तैयार करे रिक्त पदों का ब्यौरा, जल्द होगा आयोग। अब देखिएगा, ये एक पुरानी न्यूज जो आपने देखी थी कि जो भी आयोग जो है, आयोग के गठन के बाद इसके अध्यक्ष और बाकी पैनलों की लिस्ट की बात हुई थी। आज की चर्चा हम जो करने वाले थे वो कहां से है कि आयोग से नियुक्ति <coughs> शिक्षा निदेशालय से तैनाती। तो आयोग से नियुक्ति मिलेगी और हर एक शिक्षा जो भी शिक्षक होंगे उनको शिक्षा निदेशालय के तहत क्या मिलेगा, उनको तैनाती मिलेगी, उनको ट्रांसफर किया जाएगा, उनका प्रमोशन होगा, ये सारी चीजें शिक्षा निदेशालय करेगा। आयोग का काम क्या है कि वो प्राथमिक लेवल पर, जूनियर लेवल पर और अपर लेवल पर वो शिक्षकों की भर्ती के लिए एग्जाम कराएगा, नोटिफिकेशन जारी करेगा और समय समय पर ये गतिविधियां जारी करेगा। ठीक है, अब बातें अगर हम करते हैं आखिरकार प्राथमिक शिक्षक भर्ती की, तो इसमें प्राथमिक शिक्षक भर्ती में अभी तक आप जानते हैं कि 60 और 40 परसेंट का जो रेशियो होता था, जिसमें 60 परसेंट सुपर टेट का रेशियो होता था और 40 परसेंट जो रेशियो होता था वो एकेडमिक के मूलांक का होता था। लेकिन स्थिति अब ऐसी आ गई है। अच्छा, सुपर टेट कोई ऐसा टर्म है नहीं, आप जानते होंगे कि सुपर टेट विद्यार्थियों का दिया हुआ नाम जो इतना ज्यादा फेमस हो गया, ठीक ना, कि हम लोगों को भी ये नाम इस्तेमाल करना पड़ता है। आप जानते हैं जब भी शिक्षक भर्ती आती है तो सबसे पहले टेट देना पड़ता है और टेट के बाद सुपर टेट देना पड़ता है। अभी तक सुपर टेट दो बार हुआ है, तो सुपर टेट, टेट के बाद क्या होता है, सुपर टेट होता है। ठीक है, ये पहले लेवल की भर्ती है, इसको प्री मान सकते हैं और इसको मेंस मान सकते हैं, ठीक ना। अच्छा, इसी को शिक्षक भर्ती कहा जाता है, शिक्षक भर्ती। तो ये केवल योग्यता के लिए है टेट, और टेट हमेशा प्राथमिक और जूनियर लेवल के लिए, प्राथमिक यानी एक से पांच और जूनियर यानी छह से आठ, और एक से पांच के लिए इस पूरे नोटिफिकेशन में डीएलएड की बात आप जानते हैं, बीएलएड बीटीसी वाले ही योग्य हैं। इस पूरे नियमावली में बीएड वालों का प्राथमिक के साथ कोई भी नाम ऐसा जिक्र नहीं है, निराश करता है। लेकिन बीएड वालों को आप जानते हैं कि जो अगर अदर है, यानी जो आपका <coughs> जूनियर लेवल छह से आठ और बाकी लेवल है, उसमें अभी भी, अब अभी भी क्या वो लोग एलिजिबल है ही, वो हायर के है, सैलरी है, सैलरी ज्यादा है, उसका रैंक ज्यादा है, तो जाहिर सी बात है कि बीएड वालों को उसके लिए एलिजिबल है, तो अब उनको फोकस उधर कर देना चाहिए। या अगर उनको प्राइमरी में शिक्षक बनना है तो उनको अब डीएलएड यानी बीटीसी कर लेना चाहिए, जिससे उनके पास ये भी एक ए, उनका रास्ता खुल जाए कि वो प्राइमरी के जिसमें बहुत ज्यादा सीटें आती हैं उसमें भी वो शिक्षक बन सकते हैं। तो आप जानते हैं शिक्षक भर्ती यानी सुपर टेट में नए नोटिफिकेशन के तहत रिटेन एग्जाम में मेरिट को मेरिट को आधार माना गया है। मेरिट क्या माना गया है, रिटेन एग्जाम को आधार माना गया है।
अब एकेडमिक का मूलांक जो होता था कि भाई ग्रेजुएशन का 10 परसेंट, वो सारी चीजें हट चुकी हैं। बीएड का, हाई स्कूल का, इंटर का, ये सारी चीजें हट चुकी है। पहले हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन और बीएड होता था या बीटीसी होती थी, इनका 10 परसेंट लिया जाता था, ये हट चुका है। तो मूलांक जो है अब हट चुका है, अब रिटेन एग्जाम ही आपका मेन क्षेत्र बना है, इसी आधार पर सिलेक्शन होगा। तो जो बच्चे 10 साल 12 साल पुराने हैं, जिनके नंबर 60 परसेंट हाई स्कूल और इंटर में है, जाहिर सी बात है उनके मूलांक में अंतर आ जाता था दो दो चार चार पांच पांच नंबर का। अगर कोई बच्चा 50 परसेंट नंबर हाई स्कूल में पाता था और इंटर में 50 परसेंट, तो पांच और पांच यानी मूलांक उसका दस बनता था। लेकिन आज के समय में बच्चों के जो परसेंटेज है वो अस्सी, पचासी, तिरासी, सतासी दिख रहे हैं, तो उसका सोलह हो जाता था, यहीं पे छह से सात नंबर का अंतर आ जाता था। पहले बीएड में भी नंबर बहुत कम मिलते थे, बीटीसी में भी नंबर बहुत कम मिलते थे, तो उस समय के नंबरों का अंतर जो है इस समय 10 नंबरों का अंतर हो जाता था। जिसका नंबर कम होते थे वो शिक्षक भर्ती का सपना देखता ही नहीं था, क्योंकि वो जानता था कि मूलांक से ही हम बाहर हो जाएंगे। आगे चलते हैं, शिक्षा भर्ती में एक और पेपर, एक और पेपर की कटिंग वायरल हुई, जिसमें नियमावली पढ़ने के बाद पता चला शिक्षक भर्ती में 90 प्रतिशत नंबर लिखित के हैं और 10 प्रतिशत इंटरव्यू के हैं। आप जानते हैं कि जब भी इंटरव्यू की बात आती है तो 4600 ग्रेड पे से ऊपर की जो वैकेंसी आती है उसी में आती है। तो जाहिर सी बात है कि ये केवल पीजीटी, टीजीटी भी नहीं, केवल पीजीटी और डिग्री कॉलेज प्रधानाचार्य इन पोस्ट के लिए आपके लिए इंटरव्यू 10 प्रतिशत यानी 10 प्रतिशत इंटरव्यू के नंबर होंगे और 90 प्रतिशत आपके रिटेन नंबर होंगे। ठीक है, बाकी बात है कि <laughs> जारी नियमावली में वरिष्ठ आईएएस कुलपति या प्रोफेसर भी अब बन सकेंगे अध्यक्ष, यानी जो आयोग बना है इसके अध्यक्ष बन सकते हैं। उसके लिए भी बहुत सारा <laughs> योग्यता दी गई है। तीन साल में भर्ती अगर नहीं होती है तो विज्ञापन जो आता है पूरी तरह से निरस्त हो जाएगा। और इस आधार पर यह बात कही जा रही है कि जो आपका पीजीटी या डिग्री कॉलेज का एग्जाम होगा उसमें रिटेन एग्जाम का 90 परसेंट वेटेज और इंटरव्यू का 10 प्रतिशत वेटेज रहेगा, जबकि मेरिट इसी आधार पर इन दोनों को योग जोड़ के बनाई जाएगी। तो इंटरव्यू का बिल्कुल 10 में 10 अगर किसी को मिल जाता है, 9 मिल जाता है, तो जाहिर सी बात है वो लीड कर जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आप रिटेन एग्जाम में बहुत अच्छा किए रहते हैं, यहाँ पर एवरेज मार्किंग होती है, तो भी सिलेक्शन के चांस बनते हैं। ठीक है, यहाँ पर यूपी टेट और सुपर टेट की बात अगर हम करें, आखिर ये एग्जाम कब तक है, कहानी क्या है। यूपी टेट एक प्राइमरी योग्यता होती है जिसको पास करने के बाद ही आप शिक्षक भर्ती के मेन एग्जाम के लिए तैयार होते हैं। यानी अगर आप यूपी के रहने वाले हैं तो आप जानते हैं कि यूपी टेट बच्चों को बहुत हल्का आसान लगता है, लेकिन इसका कोई सिलेबस नहीं है, माने सिलेबस है लेकिन सिलेबस के पार भी सवाल आते हैं। सीटेट में एक डिफाइन सिलेबस है और उसी सिलेबस से प्रश्न आते हैं। तो सीटेट को पास करना आसान होता है। CTET paper one, paper two, paper one pass करने वाले छह से पाँच, एक से पांच और पेपर टू पास करने वाले छह से आठ के लिए एलिजिबल होते हैं। तो यहां पर हम बात करते हैं कि आखिरकार ये एग्जाम कब होगा और सुपर टेट का एग्जाम कब आएगा। तो यूपी टेट का एक से पांच का जो लेवल का पेपर है उसके बारे में अगर हम बात करें तो उसके एग्जाम जनवरी फरवरी महीने में होने की संभावना जताई जाती है, क्योंकि पहले ये पेपर एक, एक साल में दो बार होता था और बहुत दिनों से पेपर नहीं हुआ है। बीएड बीटीसी करने वालों की संख्या बहुत ज्यादा हो चुकी है, अभी भी ये टेट नहीं दे पाए हैं, ये लोग सीटेट की योग्यता भी रखे हुए हैं। तो जाहिर सी बात है यूपी टेट की वैकेंसी दिसंबर में और जून में पेपर जो होता था वो जनवरी में होने के चांस प्रबल है, क्या पूर्ण है, पूर्ण संभावना है कि ये होना ही होना है। और सुपर टेट का एग्जाम बिना टेट के एग्जाम के नहीं हो सकता है, अदरवाइज वो वैकेंसी जो है उस पर प्रश्न चिन्ह लग जाएगा कि इतने दिन से आप टेट नहीं कराए तो सुपर टेट कैसे कराए, जबकि ऐसी गलती बिहार में हो चुकी है। बिहार में एस्टेट का पेपर हुए बिना डायरेक्ट शिक्षक भर्ती आ गई थी। अगर उस आधार पर कोई चले तो फिर मेरी बात यहां पर गलत होती है। डायरेक्ट शिक्षक भर्ती आ गई थी बिहार में, ठीक है। तो मेरे हिसाब से जनवरी फरवरी में टेट आएगा, उसके बाद ये आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्त अगर आप वीडियो को यहां तक देखते आए हैं तो एक बार जरूर क्लास को, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा या अपने सुझाव दीजिएगा। अगर आप कट ऑफ जानना चाहते हैं यूपी टेट का तो जनरल का कट ऑफ नब्बे और ओबीसी, एससी, एसटी, अदर्स का कट ऑफ बयासी। बिहार में यहाँ पे वुमेन्स आ जाता है, फीमेल के लिए अलग कैटेगरी होती है। बाकी सीटेट में भी सेम तरीका होता है नब्बे और बयासी का। अगर दोस्तों आगे बात करें, यानी आप इतना पास कर लेते हैं, इतना नंबर पा लेते हैं, तभी आप शिक्षक भर्ती के मेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल होते हैं। सुपर टेट के लिए अगर लेवल एक वन की तैयारी कर रहे हैं तो आपको डीएलएड, बीएलएड या बीटीसी में से कोई एक होना चाहिए और पास आप सीटेट पेपर वन या टेट का पेपर वन पास होने चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें, अगर आप लेवल टू देना चाहते हैं तो आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा, सीटेट टेट का पेपर टू पास करना पड़ेगा या बीएड आपको करना पड़ेगा। दोस्तों अगर ये आप पास आउट हैं तभी आप सुपर टेट का लेवल टू दे पाएंगे। और एक आखिरी बात, अगर आप टीजीटी पीजीटी या के बारे में अगर सोच रहे हैं, आप ग्रेजुएशन के साथ बीएड किए हुए हैं, तो ध्यान पे रखिएगा इसमें परीक्षा के दो कैटेगरी है। एक परीक्षा एमसीक्यू आधार पर होगी, दो पेपर आएगा, सामान्य पेपर और सब्जेक्ट। सामान्य पेपर जैसे बिहार में चालीस और अस्सी का था, वैसा ही कुछ यहाँ पर भी सेटिंग होने वाली है, जिसके बारे में जो आयोग ने अपनी नियमावली में जारी किया है। निगेटिव मार्किंग हटा दिया गया है। टीजीटी में किसी भी प्रकार का इंटरव्यू नहीं है और पीजीटी में इंटरव्यू है, प्रधानाचार्य के पद पर भी यहाँ पर इंटरव्यू है, ठीक है। तो ये सूचना जो थी आज के क्लास की थी। अगर आपने यहां तक देखते आए हैं तो आप बताइएगा कि आप क्या पास आउट हैं, क्या पास किए हुए हैं और आप किस लेवल की तैयारी करना चाहते हैं। अपने बातें कमेंट सेशन में साझा कीजिएगा, उससे रिलेटेड चीजें, उससे रिलेटेड वीडियो और आप वीडियो किस पर देखना चाहते हैं जरूर बताइएगा, उसकी पूरी सूचना हम आपको लेकर आएंगे। जय हिंद सभी को, धन्यवाद सभी को। TEACHING BY MD CLASSES के प्लेटफॉर्म पर अगर आ चुके हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। जय हिंद, हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।